सत्र चल रहा था उसको डिस्कनेक्ट करना पड़ा। तो एक बार जितने भी साथी जुड़े हुए हैं बता दें कि इस बार आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है। मेरा ख्याल है आवाज़ आ रही है। रविंद्र सिंह जी पुनः जुड़ चुके हैं। थोड़ा नेटवर्क का इश्यू आ गया था, को डिस्कनेक्ट हो गया था। मैं अपने सत्र को पुनः प्रारंभ करता हूं और उस समय साथी भी कम जुड़े हुए थे। तो जितने भी साथी जुड़ चुके हैं एक बार कमेंट के माध्यम से अपनी उपस्थिति दर्ज करा दें। आज मैं बात कर रहा था कि हम 1935 के भारत शासन अधिनियम पर बात करेंगे और 1935 के भारत शासन अधिनियम पर बात करने से पूर्व हम यह जानने के प्रयास करेंगे कि आखिर वो कौन सी परिस्थितियां थी कि जिसमें BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 लाना पड़ा ब्रिटिश गवर्नमेंट को। ऋतिक सती आपका स्वागत है। इस तो इस पर हम चर्चा करने वाले थे और वैसे मैं अपना काफ़ी बातें पिछले उसमें बता चुका था। अंकिता नेगी जी भी जुड़ चुकी है, तो जो साथी इसको सुन चुके हैं वो पुनः सुन लें, उससे आपका रिवाइज भी हो जाएगा। वो जो पिछला सत्र चल रहा था उस पर नेटवर्क का इशू आ गया था तो उसको डिस्कनेक्ट करना पड़ा। तो मैं बात कर रहा था कि साइमन कमीशन और सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन और तीन जो गोलमेज सम्मेलन हुई वो ऐसी परिस्थितियां थी जिस कारण कि BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 भारत में लाना पड़ा। इसके अतिरिक्त जो राष्ट्रीय कांग्रेस थी और गांधी जी का प्रादुर्भाव था, उन दोनों परिस्थितियों ने भी कहीं ना कहीं ब्रिटेन को भारत शासन अधिनियम 1935 लाने में मजबूर कर दिया। तो सबसे पहले हम भारत साइमन कमीशन पर अध्ययन कर रहे थे कि तो मैंने उस पर आपको बताया था कि नवंबर 1927 में साइमन कमीशन बनकर तैयार हो गया था और जो सर जॉन साइमन थे, सर जॉन साइमन वो इसके अध्यक्ष थे। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है तो इसको आप अपने ध्यान में रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है सर जॉन साइमन, जो कि साइमन कमीशन के अध्यक्ष थे और सात सदस्यों का एक प्रतिनिधिमंडल भारत भेजा जाता है जिसमें एक भी भारतीय नहीं होता है, सबके सब ब्रिटेन के सदस्य उसमें होते हैं। इसलिए ही इस साइमन कमीशन का बहुत अधिक विरोध भारत में होता है और साइमन गो बैक, साइमन वापस जाओ, इस प्रकार के नारे संपूर्ण भारत में लगते हैं और साइमन कमीशन का कहीं ना कहीं स्वागत भारत में नहीं किया जाता है। तो जो साइमन कमीशन था नवंबर 1927 में बनकर तैयार हो गया था और 3 फरवरी 1928 में यह भारत पहुंचता है। तो नवंबर 1927 और 3 फरवरी 1928 ये दोनों ही तिथियां बड़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम के दृष्टिकोण से। और इसके अतिरिक्त सर जॉन साइमन जो कि इस साइमन कमीशन के अध्यक्ष थे। और जो उस समय भारत सचिव थे वो थे लॉर्ड ब्रकन, जिन्होंने कि भारतीयों को पहली बार चुनौती दी थी संविधान बनाने की, और उस चुनौती को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने शुरू किया, स्वीकार कर लिया था और उसी आधार पर नेहरू नेहरू कमेटी बनती है, जो कि नौ सदस्यों की कमेटी बनती है, और वो संविधान किस प्रकार का होगा, कैसे हम संविधान का निर्माण करेंगे, तो उस पर यह कार्य करती है। तो जो 1950 में हमारा संविधान लागू हुआ था, उसकी जो प्रस्तावना थी वो कहीं ना कहीं जो नेहरू कमेटी की रिपोर्ट की प्रस्तावना थी, कहीं ना कहीं उससे बहुत अधिक मिलती जुलती रही है। और जो हमारा संविधान है वर्तमान में, वह संविधान भी कहीं ना कहीं जो 1935 का भारत शासन अधिनियम था उससे काफ़ी अधिक मिलता जुलता है। लगभग जो हमारा वर्तमान संविधान है उसके 70 से 80 प्रतिशत भाग को हमने BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 से लिया था। भारत शासन अधिनियम ब्रिटिश सरकार का जब तक उन्होंने भारत में राज किया उसमें सबसे विस्तृत और सबसे बड़ा अधिनियम था, जिसमें कि 400 से अधिक अनुच्छेद या धाराएं थी और 10 अनुसूचियां उस भारत शासन अधिनियम में थी। तो मैं बात कर रहा था नेहरू कमेटी की, इसमें भी कई बार पूछा जाता है कितने सदस्य थे, तो 9 सदस्यों की ये कमेटी थी जिसको कि नेहरू कमेटी कहा जाता है। और नेहरू कमेटी ने जो ब्रिटेन की सरकार ने या लॉर्ड ब्रकन ने संविधान निर्माण की चुनौती भारतीयों को दी थी, उस चुनौती को स्वीकार कर लिया था। तो जो नेहरू रिपोर्ट थी उसमें जो मुख्य मुख्य बातें थी उसमें सबसे पहले तो यह था कि भारत को एक संघ के रूप में निर्मित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त मूल अधिकारों की बात भी नेहरू रिपोर्ट में उल्लेखित की गई थी कि भारतीय भारत में रहने वाले जो नागरिक होंगे उनको मूल अधिकार दिए जाएंगे। इसके अतिरिक्त सांप्रदायिक निर्वाचन जो कि 1909 और 1919 के मध्य के अधिनियमों द्वारा दिया गया था, सांप्रदायिक निर्वाचन और आरक्षण की बातें जो 1909 और 1919 के अधिनियम के माध्यम से दी गई थी, उस सांप्रदायिक निर्वाचन को समाप्त करने की बात नेहरू रिपोर्ट ने की थी। सांप्रदायिक निर्वाचन मैंने आपको बताया था आज के वर्तमान आरक्षण की तरह नहीं था। आज के वर्तमान आरक्षण में आप देखते हैं कि सीट आरक्षित कर ली जाती है किसी समुदाय विशेष के लिए, किंतु उस सीट पर मत देने का अधिकार सभी समुदाय के लोगों को होता है। किंतु जो सांप्रदायिक निर्वाचन था वह एक ऐसी पद्धति थी जिसमें जिस जिस समुदाय का व्यक्ति चुनाव में खड़ा हो रहा है उसी समुदाय के लोगों को वोट देने का अधिकार दिया जाता था, या सीट आरक्षित ना भी हो किंतु एक निश्चित समुदाय के लोगों को ही वोट देने का अधिकार दिया जाता था। वो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली थी। उस प्रणाली को नेहरू रिपोर्ट ने समाप्त करने की बात की थी और आरक्षण की व्यवस्था को उन्होंने स्वीकार कर लिया था कि आरक्षण की व्यवस्था इसे स्वीकार किया जा सकता है तत्कालीन परिस्थितियों के अनुसार। किंतु इसका मुस्लिम लीग ने बहुत अधिक विरोध किया था, यह बात भी आपको ध्यान रखनी है। तो ये साइमन कमीशन से बा-, संबंधित बातें थी और साइमन कमीशन का भारत में बहुत अच्छा स्वागत नहीं हुआ था और अपनी फाइनल रिपोर्ट भी बहुत अच्छी तरीके से वो नहीं सौंप पाई थी। तो उसके पश्चात कुछ परिस्थितियां ऐसी बनती है नमक के कानून को लेकर और स्वशासन को लेकर। गांधी जी 31 जनवरी 1930 में जो तत्कालीन गवर्नर जनरल थे उनको एक चिट्ठी लिखते हैं और उसमें वो अपनी कुछ ग्यारह मांगे, ग्यारह मांगे रखते हैं और उन 11 मांगों का पूर्ण करने की बात करते हैं। और ये, ये भी साथ के साथ बता देते हैं कि अगर मेरी इन 11 मांगों को नहीं माना गया तो 12 मार्च से हम क्या है एक बड़ा आंदोलन करेंगे, जिसका नाम कि उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन दिया था। तो गांधी जी ने तत्कालीन गवर्नर जनरल जो थे उनसे 11 मांगों की एक चिट्ठी लिखी थी, एक रिपोर्ट भी चिट्ठी लिखी थी और उन 11 मांगों का पर कोई कार्रवाई न होने के कारण 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने अपना सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर दिया था। इसमें जानते हैं आप कि सबसे पहले गांधी जी ने दांडी यात्रा कर कर नमक कानून को तोड़ा था। नमक कानून जो उस समय ब्रिटेन में, ब्रिटेन के द्वारा नमक कानून बनाया हुआ था कि भारतीयों को नमक बनाने की इजाज़त नहीं थी, तो उसका उन्होंने उल्लंघन करते हुए अपने 78 साथियों के साथ यात्रा प्रारंभ की थी और आगे बढ़ते बढ़ते जब वो डांडी की तरफ बढ़ रहे थे, साबरमती से उन्होंने अपनी यात्रा प्रारंभ की थी और डांडी तक लगभग 240 किलोमीटर का यह मार्ग, यह यात्रा थी। उस यात्रा को उन्होंने प्रारंभ किया था और एक माह में उन्होंने इस यात्रा को करने के पश्चात डांडी नामक स्थान पर नमक का निर्माण कर, समुद्र के खारे पानी से नमक को निर्मित कर, जो नमक कानून तत्कालीन समय में था उसका उल्लंघन किया और कहीं ना कहीं सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कर दी थी। तो एक प्रश्न यहाँ से भी आता है कि गांधी जी ने अपनी जब दांडी यात्रा प्रारंभ की थी तो उनके साथ कितने लोग थे, कितने लोगों के साथ मिलकर उन्होंने यात्रा का प्रारंभ किया था। तो यह आपको ध्यान रखना है कि मात्र 78 लोग उनके साथ जब उन्होंने यात्रा प्रारंभ की थी उस समय थे। और वहाँ जब वो दांडी नामक स्थान पर पहुँचते हैं तो तब तक लगभग लगभग हजारों लोग उनके साथ जुड़ चुके थे। तो इस बीच सालू आर्या भी जुड़ी हुई है, जुड़ चुकी है, उनका भी चैनल के माध्यम से हार्दिक स्वागत है। और रविंद्र सिंह जी एक क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर नेहरू कमेटी का गठन कब हुआ था? तो 1928 में नेहरू कमेटी का गठन हुआ था। आप लोगों से, आप लोगों को वैसे जो साथी नए जुड़े हैं उन्हें इस चीज़ का भान नहीं होगा, मैंने आपको बताया हुआ है कि आप लोग अपने क्वेश्चंस को नोट करते रहें और जब भी मेरा वीडियो, जब भी मेरा लेक्चर समाप्त होता है तो उसके पश्चात आप अपने थोड़ा सा उसके पश्चात आप अपने क्वेरी करना प्रारंभ करें। मैं क्वेरी के लिए भी समय देता हूं कि आप अपनी क्वेरी अब प्रारंभ कर सकते हैं। तो अब हमने, अब हम समझने का प्रयास करते हैं कि जो गोलमेज सम्मेलन भारत में हुए थे उन गोलमेज सम्मेलन को भी हम एक बार जरा सभी साथी बता दें कि आवाज़ आ रही है, क्लियर आवाज़ आ रही है? निवेदन है वो बता दें कि आवाज़ क्लियर आ रही है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से नेट हो रहा है तो इससे कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही है। चलो सालू आर्या जी ने मैसेज कर बता, बता दिया कि आ रही है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं गोलमेज सम्मेलन की तरफ। तो गोलमेज सम्मेलन, जैसा कि गोल मेज नाम से ही स्पष्ट है कि गोल मेज पर जो सम्मेलन हुआ उसे गोलमेज सम्मेलन कहते हैं। और तीन गोलमेज सम्मेलन भारतीय इतिहास में 1930 से लेकर 32 तक हुए हैं। जो प्रथम गोलमेज सम्मेलन था उसमें कांग्रेस ने उसका विरोध किया था और उसमें कांग्रेस के जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसके किसी भी व्यक्ति ने उस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। और इस गोलमेज सम्मेलन की अध्यक्षता जो थी वो तत्कालीन जो ब्रिटिश सम्राट थे उन्होंने इस गोलमेज सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। और जो पहला सम्मेलन था उसमें कुल उन्नबे सदस्यों ने, कई बार पूछा जाता है, तो कुल उन्नबे सदस्यों ने पहला प्रथम जो गोलमेज सम्मेलन था उसमें भाग लिया था।
और जो ये गोलमेज सम्मेलन था तो उस समय के जो लॉर्ड इरविन थे उन्होंने गोलमेज सम्मेलन की गोलमेज सम्मेलन का प्रस्ताव रखा था कि गोलमेज सम्मेलन की जाएगी। यानी कि गोलमेज सम्मेलन को आप इस रूप में समझ सकते हैं कि ब्रिटेन में जाकर जो गोलमेज या कोई बैठक कक्ष हो, वहां पर बैठकर जो भारतीय जितने भी उस समय अलग-अलग विभिन्न प्रकार के दल थे, समुदाय थे, उन सभी को प्रतिनिधित्व दिया जाएगा और उस आधार पर निष्कर्ष निकाले जाएंगे कि किस प्रकार भारत को जो स्वशासन है वो सौंपा जाए। क्योंकि सॉरी क्योंकि ब्रिटेन का मानना था कि भारत अभी शासन करने योग्य नहीं बना है, भारत इस स्थिति में नहीं आया है कि वो स्वयं पर शासन कर सके। तो वो यह चाहते थे कि भारत में स्वशासन को लेकर जो चुनौतियां हैं उन पर बात की जाए। इसको ध्यान में रखते हुए गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया था और प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1931 में होती है, जिसमें कि कांग्रेस से किसी भी प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था। कई बार क्वेश्चन आता आ जाता है इस प्रकार का, दो तीन बार मैं भी देख चुका हूँ कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के किस सदस्य ने भाग लिया था। तो तीन चार व्यक्तियों के नाम दे देगा और लास्ट में एक ऑप्शन ये भी दे देगा कि इनमें से कोई नहीं। तो आपको ध्यान रखना है कि इसका उत्तर इनमें से कोई नहीं होगा। अगर कांग्रेस के सदस्य की बात करता है, किसी अन्य सदस्य का नाम लेता है तो उसमें अलग प्रकार से है, पर मेनली यही पूछा जाता है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सदस्य ने भाग लिया था। तो जब कांग्रेस, क्योंकि उस समय जो सबसे बड़ा दल भारत में था वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस था, और उस उसके किसी भी सदस्य ने जब इस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया तो कुल मिलाकर यह माना गया कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो है वह विफल हो गई। और इस मध्य ही आप जानते हैं कि गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन भी चल रहा था और सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रथम चरण नम, जो उन्होंने दांडी यात्रा की थी उसमें जब उन्होंने नाम नमक बनाया था तो उसके एक माह पश्चात ही लगभग गांधी जी को कैद कर दिया जाता है, गांधी जी को बंदी गृह में रख लिया जाता है। तो गांधी जी वहाँ भी अपना जो अनशन है उसे जारी रखते हैं और वहाँ भी वो उस आंदोलन को जारी रखते हैं। तो जब और भारत में, क्योंकि गांधी जी उस समय तक 1930 तक काफ़ी अधिक लोकप्रिय हो चुके थे, तो गांधी जी का जो बं, बंदी बना लिया गया था उस कारण भारत में यह आंदोलन बहुत तीव्र गति से फैला और बहुत उग्र भी यह हो रहा था। तो इन परिस्थितियों में जो इरविन है उनके मध्य और गांधी जी के मध्य एक समझौता होता है, जिसे कि गांधी इरविन समझौता कहा जाता है, जिसमें कुछ मांगों पर गांधी जी अपने नी, नीचे आ जाते हैं और कुछ मांगों को जो इरविन है वो उनको स्वीकार कर लेते हैं। तो इस कारण गांधी इरविन समझौता होता है और इस गांधी इरविन समझौते में यह बात होती है, मेन समझौते का जो मुख्य बिंदु था वह यही था कि अब जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है वह जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होगा उस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भाग लेगी। किंतु यह समझौता गांधी जी और इरविन के मध्य हुआ था, इसलिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इस समझौते को स्वीकार नहीं करती है। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस होती है वह भाग नहीं लेती है। तो द्वितीय जो राष्ट्र गोलमेज सम्मेलन होता है उसमें कांग्रेस की तरफ से सिर्फ एक प्रतिनिधि ने भाग लिया था, वह थे गांधी, क्योंकि कांग्रेस इसको स्वीकार नहीं करती है कि गांधी जी ने अकेले में ही इरविन के साथ समझौता कर लिया है और इस कारण जो गांधी जी हैं वो अकेले ही क्या है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए जाते हैं। और तो यह भी ध्यान रखना कि द्वितीय जो गोलमेज सम्मेलन हुआ है उसमें सिर्फ महात्मा गांधी जो थे, गांधी जी जो थे, उन्होंने ही कांग्रेस की तरफ से भाग लिया था। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन भी, क्योंकि पुनः जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसके समस्त प्रतिनिधियों ने या एक प्रतिनिधि मंडल ने भाग नहीं लिया था, इसलिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन भी क्या है विफल हो जाती है। और जैसे ही द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, क्योंकि वहाँ जब गांधी जी सम्मेलन में भाग लेते हैं तो उनकी डिमांड्स जो थी वो पूरी, मतलब उनकी बातों को स्वीकार नहीं किया जाता है और सभी सविनय अवज्ञा आंदोलन जो हल्का धीमा पड़ गया था वह पुनः से शुरू हो जाता है और 1934 तक, 1934 तक यह आंदोलन चलता रहता है और 1934 में जाकर यह आंदोलन समाप्त होता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसलिए का खता समाप्त होता है क्योंकि 1931 से लेकर 1934 तक तीन वर्ष तक से यह आंदोलन चल रहा था। भारतीयों के पास इतने संसाधन नहीं थे, इतना धन नहीं था और नेताओं की जो आपसी फूट थी उस कारण यह आंदोलन कमजोर पड़ने लग गया था धीरे धीरे। और तीन साल का समय काफी होता है, कोई व्यक्ति सिर्फ आंदोलन के लिए ही तीन साल का समय पूर्ण निष्ठा से नहीं दे सकते थे सभी व्यक्ति, तो इस कारण ये इस आंदोलन का प्रभाव धीरे धीरे कम होने लगता है और 1934 में जाकर जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था वह समाप्त हो जाता है। और इस मध्य तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932 में 17 नवंबर से लेकर 24 दिसंबर 1932 के मध्य तृतीय गोलमेज सम्मेलन ब्रिटेन में होता है।
और 10 अगस्त 1932 को कम्युनल अवार्ड की घोषणा की जाती है। जो कम्युनल अवार्ड था उसको आप यूँ समझ सकते हैं कि कम्यून यानी कि सांप्रदायिक अवार्ड वो था। तो उसमें जो ब्रिटिश गवर्नमेंट होती थी वो विभिन्न विभिन्न संप्रदाय के लोगों को उपाधियां दे देती थी और जिससे वे लोग उनके प्रभाव में आ जाते थे। कहीं ना कहीं जो ये कम्युनल अवार्ड की घोषणा की गई थी, यह जो भारतीयों के भीतर स्वशासन की मांग तीव्र होती जा रही थी, उस स्वशासन की मांग को कम करने के लिए यह कम्युनल अवार्ड की घोषणा ब्रिटिश सरकार द्वारा की जाती है और इसके माध्यम से विभिन्न संप्रदाय के लोगों को विभिन्न सांप्रदायिक उपाधियां ब्रिटिश सरकार देती है, जिससे कि जो महत्वपूर्ण लोग हैं किसी भी संगठन के, उन महत्वपूर्ण लोगों को अपने प्रभाव में लाया जाए और कहीं ना कहीं जो स्वशासन की मांग बहुत अधिक बढ़ रही थी, उस स्वशासन की मांग को समाप्त करने का प्रयास इस कम्युनल अवार्ड के द्वारा माध्यम से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने किया। तो और जो ये कम्युनल अवार्ड था वो तत्कालीन ब्रिटिश जो प्रधानमंत्री थे उनके नाम पर ही ये कम्युनल अवार्ड रखा गया। लॉर्ड कम्यून ऐसे करके उनका नाम था, तो उनके नाम। और इसमें मुख्यतः हिंदुओं को छोड़कर जो अन्य संप्रदाय थे, चाहे वो यूरोपिया हो, चाहे वो मुस्लिम लीग हो, या फिर दलित हो, या एंग्लो इंडियन हो। एंग्लो इंडियन एक नया शब्द आया है, इसको आप समझ समझने का प्रयास करें। इसको समझ सम, जिससे पूर्व मैं समझाता हूँ उससे पूर्व कुछ साथी और जुड़े हैं, सूरज अग्रवाल जी जुड़े हैं, गोलू बिष्ट जुड़े हैं, आपका भी चैनल के माध्यम से हार्दिक स्वागत है। तो मैं बात कर रहा था एंग्लो इंडियन की, यानी कि एंग्लो इंडियन वे लोग थे जो थे तो ब्रिटिश मूल के, किंतु जो ब्रिटेन का एक लंबा साम्राज्य भारत में रहा दो ढाई सौ वर्षों का, सोलह सौ से ईस्वी से ब्रिटेन ने पहली कंपनी भारत में लगाई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 ईस्वी में ही भारत आई थी। तो जो ब्रिटेन के, ब्रिटेन ही नहीं संपूर्ण यूरोप के जो लोग थे और भारत में आए और भारत में बस गए, कुछ ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के लिए आए थे, कुछ व्यापार के उद्देश्य से आए थे और विभिन्न उद्देश्यों से जो लोग यहाँ आए और यहीं बस गए उन्हें एंग्लो इंडियन कहा जाता था। और आपको ध्यातव्य है कि लोकसभा में भी पिछले वर्ष तक दो एंग्लो इंडियन सीटें होती थी और इस वर्ष उस एंग्लो इंडियन सीट को 26 जनवरी के दिन समाप्त कर दिया गया है। अब लोकसभा में एंग्लो इंडियन नामक कोई सीट नहीं होगी। एक सौ चार, वन हंड्रेड एंड फोर संविधान संशोधन कर कर जो ये एक सौ चारवां संविधान संशोधन है उसके तहत अब जो एंग्लो इंडियन सीटें भारत में हुआ करती थी दो, तो वो समाप्त कर दी गई है। तो एक करंट ये नॉलेज का क्वेश्चन भी ये है अपने आप में, पॉल साइंस के होने के साथ साथ करंट जीके का भी क्वेश्चन है कि वर्तमान में 26 जनवरी 2020 को एक 104th संविधान संशोधन कर कर जो दो एंग्लो इंडियन की सीटें अब तक लोकसभा में होती थी उनको समाप्त कर दिया गया है। तो इस चीज का भी आप ध्यान रखिएगा। तो मैं बात कर रहा था, हाँ, तत्कालीन समय में जो कम्युनल अवार्ड था उसके माध्यम से जो यूरोपियन थे, दलित थे, एंग्लो इंडियन थे, मुस्लिम्स थे आदि प्रकार के जो छोटे-छोटे संप्रदाय थे उनको ये कम्युनल अवार्ड दिया जाता था। हिंदू संप्रदाय, हिंदू धर्म या के जो व्यक्ति थे, वैसे हिंदू तो अपने आप में धर्म है नहीं, हिंदू संप्रदाय बोल सकते हैं, धर्म अपने, धर्म अपने आप में सनातन धर्म होता है। तो जो हिंदू संप्रदाय के लोग थे उनको छोड़कर बाकी अन्य जो छोटी जनसंख्या में संप्रदाय थे उन संप्रदाय के लोगों को कम्युनल अवार्ड के माध्यम से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने प्रभाव में लाने का कहीं ना कहीं प्रयास किया, ताकि जो, क्योंकि उस 1933-34 तक यह मांग भी उठने लग गई थी कि अब हमें स्वशासन नहीं, अब हमें पूर्ण शासन चाहिए। स्वशासन का अर्थ था कि जो शासन है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट शासन भारत में चला रही थी, उस शासन में हमको भी भागीदारी दी जाए, उसे स्वशासन कहा गया था। स्वशासन का अर्थ यह नहीं था कि हम ही अपना शासन चलाएं। स्वशासन का अर्थ यह था उस समय तक कि हमको भी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट शासन चला रही है उस शासन में अधिक से अधिक भागीदारी दी जाए, उसे स्वशासन कहा गया था। और वो यह स्वशासन में यह था कि ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है उसका शासन ऊपर से रहेगा और नीचे से हम अपना शासन चला रहे होंगे। जैसे कि आज केंद्र सरकार है, राज्य सरकारें हैं, फिर स्थानीय सरकारें हैं, तो केंद्र सरकार का कई विषय ऐसे होते हैं केंद्र सरकार के पास होते हैं, तो उसमें केंद्र सरकार की अधिकारिता अधिक होती है, राज्य सरकारें उनके अधीन होती है। तो कहीं ना कहीं केंद्र का नियंत्रण, जैसे नागरिकता का मुद्दा है, विदेश संबंधों से संबंधित मुद्दे हैं, ऐसे कई विषय हैं, तो उन पर केंद्र का ही नियंत्रण होता है। स्थानीय सरकारें केंद्र से शक्तियां प्राप्त करके उन पर कार्य करती है। तो उसी प्रकार का स्वशासन वो चाहते थे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट हमारे ऊपर रहे और हम अपना शासन को स्वयं चलाएं। इस प्रकार के स्वशासन की मांग जो भारतीय लोग थे वो कर रहे थे तत्कालीन समय में। इसको आपको ध्यान रखना है। तो 1900 जब ये सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ तो 1935-36 के आते आते कहीं ना कहीं स्वशासन की मांग जो थी वो पूर्ण शासन की मांग में बदलने लगी थी। यानी कि अब हमें स्वशासन नहीं पूर्ण शासन, यानी कि अंग्रेजों भारत छोड़ो, इसकी मांग कहीं ना कहीं बहुत दबी जुबान में ही सही पर यह मांग उठने लग गई थी कि अंग्रेजों भारत छोड़ो। तो इस जो ये मांग उठ रही थी इसको समाप्त करने के लिए ही जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसने कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी। तो इस बीच कुछ साथी और जुड़े हैं, अपने कमेंट के माध्यम से बताने का कष्ट करें कौन कौन साथी कौन कौन साथी अभी और जुड़े हैं। तो मैं बात कर रहा था कम्युनल अवार्ड में, और कम्युनल अवार्ड को मैं समाप्त कर चुका था। अब हमें अगस्त नाम से तीन इशू आते हैं जो कि कहीं ना कहीं बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और बहुत अधिक कंफ्यूजन इनमें होता है। एक है अगस्त प्रस्ताव, एक है अगस्त घोषणा, एक है अगस्त क्रांति। तो ये तीन इनको पहले हम समझ लेते हैं, उसके बाद अपने लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। तो जो अगस्त क्रांति थी वो 8 अगस्त 1942 को जो गांधी जी का भारत छोड़ो आंदोलन था उसका जब प्रारंभ हुआ था 8 अगस्त 1942 को, तो इसे अगस्त क्रांति कहा जाता है। इसके अतिरिक्त एक अगस्त घोषणा भी आपके जो संवैधानिक विकास है उसमें अगस्त घोषणा का भी जिक्र आता है। तो 1917 में मॉन्टेस्क्यू ने जो घोषणा की थी जिसके आधार पर 1919 का BHARAT शासन अधिनियम बना था, तो उस 1917 की अगस्त 1917 में जो मॉन्टेस्क्यू ने घोषणा की थी उसे अगस्त घोषणा कहा जाता है। यानी कि अगस्त घोषणा का संबंध 1917 से है और कहीं ना कहीं BHARAT SASAN ADHINIYAM 1919 से उसका संबंध है। और अगस्त क्रांति का जो संबंध है वो गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन जो है उससे संबंधित है। और 8 अगस्त 1942 को जब यह क्रांति प्रारंभ हुई थी तो उसे अगस्त क्रांति का नाम दिया जाता है। और एक सॉरी एक प्रश्न, एक बिंदु और आता है अगस्त प्रस्ताव। तो 1940 में लिंग लिथिंगो जो उस समय के गवर्नर भारत सचिव थे लिन लिथिंगो, तो उन्होंने एक प्रस्ताव दिया था, तो उस प्रस्ताव को अगस्त प्रस्ताव कहा जाता है। उस अगस्त प्रस्ताव पर भी अभी हम आगे चर्चा करेंगे। तो इन तीन अगस्त से, क्योंकि ये तीनों कार्य जो हुए हैं अगस्त माह में ही हुए हैं, और एक का नाम अगस्त क्रांति, एक का नाम अगस्त प्रस्ताव और एक का नाम अगस्त घोषणा है। तो ये कई बार कंफ्यूजन करते हैं, तो कई बार दो तीन बार मैं भी देख चुका हूँ कि ये क्वेश्चन आ जाता है अगस्त, इनको मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन अब बहुत अधिक प्रवृत्ति बन चुकी है एग्जाम एग्जाम की कि मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि अगस्त क्रांति कब हुई थी, आगे आपको वर्ष दे देगा। अगस्त प्रस्ताव कब हुआ था, आगे आपको वर्ष दे देगा। और अगस्त जो घोषणा है वो कब हुई थी। तो इस प्रकार मैच द फॉलोइंग में ये क्वेश्चन आते हैं, या फिर इस प्रकार भी दे सकता है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन गलत है कि अगस्त क्रांति 1942, अगस्त अगस्त प्रस्ताव 1940, अगस्त घोषणा 1917, या इसको गलत तिथि में दे देगा। तो इस प्रकार से भी अब क्वेश्चन की प्रवृत्ति बन चुकी है और नेट के एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन सबसे अधिक आते हैं। और नेट के एग्जाम में ही नहीं, अब मैं, अब आप जो एग्जाम का पैटर्न देख रहे होंगे तो उसमें जो छोटे एग्जाम हैं उनमें भी इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत अधिक मात्रा में पूछे जाने लगे हैं। तो आप जब भी अपना अध्ययन करें तो इन, इस प्रकार के क्वेश्चंस की प्रवृत्ति को देखते हुए अपने अध्ययन को करें और इतने डीप अध्ययन को आप लोग करें। ये मेरा आपसे अनुरोध है और आपके लिए सुझाव है कि इस प्रकार का अध्ययन आप करें। तो 20 अगस्त 1932 को गांधी जी जो, जो कम्युनल अवार्ड ब्रिटेन ने घोषणा की थी उसके विरोध में फिर से अनशन में बैठ जाते हैं 20 अगस्त 1932 को। अगस्त में कम्युनल अवार्ड, 10 अगस्त 1932 को कम्युनल अवार्ड की घोषणा होती है और उसके 10 दिन पश्चात ही 20 अगस्त 1932 को गांधी जी इस कम्युनल अवार्ड के विरोध में अनशन में बैठ जाते हैं और उनका मानना होता है कि इससे जो हिंदू धर्म के लोग हैं, हिंदू संप्रदाय के लोग हैं, इनमें आपस में कहीं ना कहीं फूट बटेगी, क्योंकि हिंदू संप्रदाय के लोगों को किसी प्रकार का अवार्ड नहीं है। तो व्यक्ति क्या है, दूसरे संप्रदाय में अगर वो विशेष कार्य कर रहा है तो वो दूसरे संप्रदाय में जाकर इस प्रकार के कार्यों को करेगा ताकि उसे कम्युनल अवार्ड मिल सके। तो इस, अपनी इस शंका को लेकर गांधी जी ने 20 अगस्त 1932 में जो ये कम्युनल अवार्ड था उसके विरोध में जाकर आमरण अनशन पर बैठ जाते हैं। और रीजन वो यह देते हैं क्योंकि जो ये कम्युनल अवार्ड <coughs> सॉरी तो रीजन वो यह देते हैं कि जो ये कम्युनल अवार्ड है कहीं ना कहीं हिंदुओं को तोड़ने के लिए इस कम्युनल अवार्ड की, इस कम्युनल अवार्ड से कहीं ना कहीं हिंदुओं में आपस में फूट पड़ेगी और हिंदू टूटते चले जाएंगे। फिर 25 सितंबर 1932 को गांधी व अंबेडकर के मध्य, गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के मध्य, क्योंकि भीमराव अंबेडकर जी और गांधी जी के विचारों को लेकर कहीं काफी अधिक मतभेद था, जबकि आप जानते हैं कि गांधी जी ने भी दलितों को लेकर बहुत अधिक कार्य भारतीय इतिहास में किया है और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने तो इतना अधिक कार्य दलितों के लिए किया है कि दलित, दलितों के भगवान वो माने जाते हैं। उन्होंने इतना अधिक कार्य दलित उद्धार के लिए किया है। तो इन दोनों में, जबकि दोनों के दोनों व्यक्ति दलित उद्धार की बहुत अधिक बात करते थे, बहुत अधिक कार्य उन्होंने किया था, पर दोनों के दोनों में आपस में विचार को लेकर बहुत अधिक वैचारिक मतभेद थे। तो जहां कम्युनल अवार्ड को लेकर गांधी जी अनशन पर बैठे हुए थे, वहीं अंबेडकर उनको बार बार बता रहे थे और लोगों के मध्य यह प्रचार प्रसार कर रहे थे कि गांधी जी बहुत अधिक दलित उद्धार की बात करते हैं, दलित की बात करते हैं। तो आप देखिए कि अगर गांधी जी इस प्रकार के दलित उद्धार की बात कर रहे हैं तो गांधी जी कहीं ना कहीं इस कम्युनल अवार्ड के विरोध में क्यों जा रहे हैं। तो इसको लेकर गांधी जी अपनी बात रखते हैं और लास्ट में दोनों के मध्य इसमें जब वैचारिक मतभेद होता है तो सितंबर में जाकर गांधी जी और अंबेडकर के मध्य पूना पैक्ट होता है या उसे पूना समझौता कहा जाता सकता है। तो 25 सितंबर 1932 की तिथि भी आपने याद रखनी है कि इस तिथि को पूना समझौता या पूना पैक्ट, और वो भी किसके मध्य, गांधी जी और अंबेडकर जी के मध्य <coughs> होता है। सॉरी, थोड़ा स्वास्थ्य खराब चल रहा है, फिर भी 3-4 दिन से क्लासेस नहीं ली थी तो इसलिए अच्छा नहीं लग रहा था, काफ़ी दिन से बच्चे वेट कर रहे होंगे तो इसलिए थोड़ा स्वास्थ्य का प्रॉब्लम है। फिर भी मैंने अपने क्लास को सुचारू रखा क्योंकि कई बच्चों के मैसेज भी आ रहे थे कि सर क्लास नहीं चली 4 दिन से, जिनको ये पता नहीं था कि मैं इस समय अपने ये स्टेशन जो है स्टेशन से बाहर हूँ, तो इसलिए मैंने सोचा कहीं ना कहीं थोड़े देर की सही पर क्लास ले ली जाए। तो चलो खैर बहरहाल इसको छोड़िए, अपने विषय पर आगे आते हैं। हम बात कर रहे थे पूना पैक्ट की, जो कि 25 सितंबर 1932 को होता है और गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के मध्य होता है। तो इस जो ये पूना पैक्ट होता है इसके माध्यम से दलितों को अलग समुदाय को रद्द कर दिया जाता है। दलितों को लेकर जो अलग समुदाय की बात की गई थी कम्युनल अवार्ड में, उसको रद्द कर दिया जाता है, किंतु जो विधायिका में दलितों को आरक्षण की बात थी उसको स्वीकार कर लेते हैं। यानी कि 1935 का जो अधिनियम अब बनने वाला था उसमें जब विधायिका को, और उससे पूर्व 1919 के अधिनियम के तहत भी विधायिका अस्तित्व में थी, तो उस विधायिका में आरक्षण की बात को कहीं ना कहीं गांधी जी स्वीकार कर लेते हैं और अंबेडकर जी इस बात को स्वीकार कर लेते हैं कि दलो-, दलितों को अलग से सामुदायिक आधार पर जो निर्वाचन की प्रणाली है उसको समाप्त किया जाएगा। अंबेडकर जी इस बात को स्वीकार कर लेते हैं और गांधी जी इस बात को स्वीकार कर लेते हैं कि कहीं ना कहीं जो आरक्षण का प्रावधान है उसे अब स्वीकार कर लेते हैं, स्वीकार कर लिया जाएगा। तो जो ये समझौता हुआ था 25 सितंबर उन्नीस सौ पैं-, उन्नीस सौ बत्तीस को, इसके माध्यम से पूना पैक्ट के माध्यम से गांधी जी और अंबेडकर जी के मध्य यह समझौता होता है इन बिंदुओं को लेकर। इसके अतिरिक्त 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर भारतीयों की स्वतंत्रता की घोषणा कर दी जाती है। ठीक है, क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने पिछले अधिवेशन में ही कहा था कि 1930 को हम अपना स्वतंत्रता दिवस बनाएंगे, क्योंकि इस प्रकार की परिस्थितियां बन रही थी कि हम आजाद आजादी की मांग बहुत अधिक उठने लगी थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने पिछले अधिवेशन में कहा था कि 26 जनवरी उन्नीस सौ <coughs> सॉरी 26 जनवरी 1930 को हम स्वतंत्रता दिवस बनाएंगे और वह स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर भारतीय झंडे को लहराकर बनाया भी जाता है, मनाया भी जाता है। कल किसी छात्र का क्वेश्चन था कि आखिर जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान बनकर तैयार हो गया था तो इसे 26 जनवरी 1950 को लागू करने की क्या आवश्यकता थी। तो ये इसको भी आप ध्यान रखना, और कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है। इस बीच मैं इस अपनी बात को आगे बढ़ाऊं, इस मध्य Himanshu Thapliyal जी जो कि मेरे सहयोगी हैं और इस जो ये नेट का मेरा प्रयास है उसमें बखूबी मेरा साथ दे रहे हैं और इसके सेकंड पार्ट्स को लेकर जो आपका थॉट से संबंधित है, आपका विचार विचारों से संबंधित है, उसको लेकर जो पहली यूनिट है नेट के सिलेबस की, उसको लेकर आपके मध्य हाजिर हो रहे हैं। तो वो भी हमारे बीच जुड़ चुके हैं। और रुद्रांश भट्ट हैं कोई, उनका भी मैं स्वागत करता हूं चैनल के माध्यम से, ये भी हमारे मध्य जुड़ चुके हैं, बाकी साथी पहले से जुड़े हुए हैं। तो आप लोगों का, आप दोनों महान भावों का भी मैं हार्दिक स्वागत करता हूं चैनल के माध्यम से। और अपनी बात को अब आगे बढ़ाता हूं कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को जब संविधान बनकर तैयार हो गया था और कई प्रावधानों को हमने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को लागू भी कर दिया था, तो आखिर ऐसी कौन सी परिस्थितियां थी कि हमको 26 जनवरी 1950 को अपने संविधान को लागू करना पड़ा या लागू हमने क्यों किया, क्यों दो महीने का डिले हमने किया। तो उसका जो जवाब है वो हमें यही मिलता है 26 जनवरी 1930 में जो स्वतंत्रता दिवस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने बनाया था रा, रावी नदी के तट पर, वहां हमको उसका इतिहास देखने को मिलता है। क्योंकि 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वतंत्रता दिवस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने रावी नदी के तट पर बनाया था और उस दिन से प्रत्येक 26 जनवरी के दिन जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी वो अपना स्वतंत्रता दिवस मना रही थी। यानी कि 26 जनवरी 1947 तक प्रत्येक वर्ष क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपना स्वतंत्रता दिवस बना रही थी। तो उस दिन को याद रखने के लिए, उस दिन को वो दिन इतिहास में भूला ना जाए, उस दिन को याद रखने के लिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को भारतीय संविधान बनने के पश्चात भी क्या है, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान को लागू किया जाता है, ताकि जो 26 जनवरी 26 जनवरी का दिन है वो हमारे इतिहास में बना रहे। तो इसलिए स्वतंत्रता दिवस ना सही, उस दिन हम अपना गणतंत्र दिवस मनाते हैं। और आप लोग जानते होंगे कि स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस में एक अंतर है। स्वतंत्रता दिवस यानी कि हम आज़ाद हैं, हम अपने अनुसार अपना शासन चला सकते हैं, इस प्रकार उसे स्वतंत्रता दिवस कहा जाता है। और गणतंत्र दिवस में जब किसी देश का जो राष्ट्राध्यक्ष होता है वह निर्वाचित हो, यानी कि मनोनीत ना हो, निर्वाचित हो, तो उस देश को गणतंत्र कहा जाता है। यानी कि जो हमारा राष्ट्रपति है, भले ही वो प्रत्यक्ष चुनाव के माध्यम से न चुने जाते हो, किंतु अप्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से हमारे राष्ट्रपति चुने जाते हैं, इसलिए हम गणतंत्र कहलाते हैं। और 26 जनवरी 1950 से ही हमने अपने संविधान के माध्यम से राष्ट्रीय अध्यक्ष के निर्वाचन की बात की थी, इसलिए 26 जनवरी 1950 से भारत एक गणतंत्र राष्ट्र कहलाता है। तो इन बातों को अतिरिक्त एक 1927 में बटलर कमीशन भी था, तो आप लोग कई बार पूछा जाता है बटलर कमीशन, तो इसका भी ध्यान रखना कि 1927 में बटलर कमीशन भी बना था। इसका भी एक अहम रोल था BHART SASAN ADHINIYAM उन जो BHART SASAN ADHINIYAM 1935 था उसके निर्माण की पृष्ठभूमि में। तो अब आते हैं हम 1935 के भारत शासन अधिनियम में। तो 1935 का जो हमारा टॉपिक है आज का, भारत शासन अधिनियम 1935, उसको जानने से पूर्व अब तक की जो बातें हमने की है, कई बार 1935 के अधिनियम से क्वेश्चन ना आकर जो जितनी बातें चर्चाएं मैं अभी तक कर चुका हूँ, साइमन कमीशन, तीन गोलमेज सम्मेलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, कम्युनल अवार्ड, तो इनसे कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूना पैक्ट, तो इसलिए इनको बताना भी आप लोगों को अति आवश्यक था। और यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो वनडे एग्जाम होते हैं उनमें तो बहुत अधिक क्वेश्चन यहाँ से की पुटअप किए जाते हैं। तो जो भारत शासन अधिनियम 1935 था, उसमें मैं आपको जैसे पहले भी बता चुका हूँ कि 10 अनुसूचियां उस भारत शासन अधिनियम में थी और लगभग 400 से अधिक, मेरा ख्याल चार सौ बासठ के करीब, 400 से अधिक उसमें अनुच्छेद थे। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि 400 से अधिक उसमें अनुच्छेद थे। मेरा चार सौ इक्यावन उसमें अनुच्छेद, कहीं पुस्तकों में धाराएं लिखी रहती है, तो आपको ध्यान रखना है कि धाराएं नहीं, उन्हें अनुच्छेद कहा जाता है। धाराओं में और अनुच्छेद में काफ़ी अंतर है। यह अंतर मैं आज के लिए आपको होमवर्क छोड़ के जाता हूँ कि धाराओं में और अनुच्छेद में क्या अंतर है। हल्का टिप्स मैं आपको दे दूं कि जो भारत का आईपीसी है, इंडियन पेनल कोड है, है या जो कानून की पुस्तकें हैं उनमें धाराओं का प्रयोग होता है और जो भारत का संविधान है उसमें अनुच्छेदों का प्रयोग होता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें और बाकी इसकी बारीकी को आपके लिए आज का होमवर्क छोड़ के जा रहा हूँ। तो चार सौ इक्यावन अनुच्छेद, दस अनुसूचियां और लगभग चौदह भाग जो 1935 का अधिनियम था उसके थे। और जो BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 था उसमें अखिल भारतीय संघ की संरक्षणों सहित उत्तरदायी सरकार की और विभिन्न विभिन्न सांप्रदायिक तथा अन्य वर्गों के लिए पृथक प्रतिनिधित्व। तो इस प्रकार तीन भागों में भारत के जो शासन था उसको बांटने का प्रयास किया कि एक तो अखिल भारतीय संघ होगा, इसकी भी बात की जाए, यानी कि संपूर्ण जो भारत का राज्य होगा वो अपने आप में एक पूर्ण संघ होगा, जैसा कि आज हम वर्तमान में भी देखते हैं अखिल भारतीय संघ। और दूसरा संरक्षणों सहित उत्तरदायी सरकार, यानी कि कुछ प्रांतों में उत्तरदायी सरकार होगी किंतु उन पे संरक्षण किसका होगा, जो केंद्र की सरकार होगी उसका संरक्षण होगा। और तीसरा जो है भिन्न भिन्न सांप्रदायिक तथा अन्य वर्गों के लिए पृथक पृथक प्रतिनिधित्व। तो यानी कि सांप्रदायिक और सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात यहाँ पुनः से दोहराई जाती है BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 के माध्यम से। तो एक बार एक क्वेश्चन कई बार पुटअप होता है कि जो भारत शासन अधिनियम था उसके लिए उसका जो मसौदा या उसका जो प्रारूप तैयार किया गया तो किन किन चीज़ों का उसमें सहायता ली गई। तो जैसा मैं अभी तक इतिहास में उसका पढ़ा ही रहा था कि किन किन चीज़ों की सहायता ली गई, तो उसमें जो नेहरू समिति थी 1928 में जो नेहरू कमेटी निर्मित हुई थी, जो कि अंग्रेजों ने जो चुनौती भारतीय संविधान निर्माण की भारतीयों को या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को दी थी, उसको लेकर नेहरू समिति बनती है। तो उसकी उससे और इसके अतिरिक्त जो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे उसमें जो निष्कर्ष निकल कर आए उससे, इसके अतिरिक्त ब्रिटेन में ब्रिटेन की जो संसद थी वहाँ एक संयुक्त समिति बनाई जाती है दोनों सदनों को मिलाकर, और उस संयुक्त प्रवर समिति भी भारत शासन अधिनियम को निर्मित करने से पूर्व अपनी रिपोर्ट सौंपती है, तो उसकी भी सहायता ली गई थी। और इसके अतिरिक्त इन तीन, इसके अलावा लोथियन रिपोर्ट थी, इन चार रिपोर्ट्स का सहायता के माध्यम से जो भारत शासन अधिनियम 1935 था उसका निर्माण किया गया था। तो अब हम देखने का प्रयास करेंगे कि भारत आज ये भारत शासन जो अधिनियम है इसको पूर्ण करने में मेरा ख्याल है, क्योंकि अभी इसमें बहुत सारे प्रावधान है, आप जैसा समझ रहे हैं कि बहुत बड़ा ये अपने आप में अधिनियम है, तो इसके आधे प्रावधानों को आज हम अध्ययन कर पाएंगे, क्योंकि लगभग 45 मिनट अध्ययन लेक्चर को हो चुके हैं और फिर आपको क्वेश्चन पुटअप करने का समय भी देना होता है। तो 5-10 मिनट इस पर और बात कर लेते हैं, उसके पश्चात इस पे भारत शासन अधिनियम को हम अपने नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें पूरा करने का प्रयास करेंगे। और काफ़ी देर से क्योंकि मैं बोल रहा हूँ तो मेरा ख्याल है लगातार आप लोग काफ़ी देर से सुन रहे हैं, तो एक बोरिंग सेशन जैसा भी हो गया होगा, क्योंकि काफ़ी देर से लगातार मैं बोले जा रहा हूँ और आप लगातार सुन रहे हैं। तो अपनी राय भी देने का कष्ट करें जितने लोग जुड़े हुए हैं कि आप काफ़ी बोरिंग तो अगर सेशन हो रहा है तो मैं यहीं पे अपनी बातें समाप्त करता हूं और इससे आगे की बातों को कल प्रारंभ करने का कोशिश करूंगा। जो साथी देर से जुड़ रहे हैं उनसे निवेदन है कि क्योंकि अब हमारा सत्र लगभग समाप्ति की ओर है, तो इसलिए वो वीडियो को समाप्ति के पश्चात पुनः से देखें, तभी उनके समझ में जितनी भी बातें अभी तक हम कर रहे हैं या जो बातें हम आगे करेंगे वो समझ में आ पाएगी। जितने साथी देर से जुड़े हैं या देर से जुड़ रहे हैं उनसे अनुरोध रहेगा कि वो वीडियो को एक बार पुनः देख लें। तो जो भी साथी जुड़े हुए हैं उनसे अनुरोध है कि वो अगर कोई क्वेरी है या अपना राय देने का कष्ट करें कि मैं अपने लेक्चर को आगे बढ़ाऊं या इसे यहीं रोककर कल के दिन में यहाँ से आगे प्रारंभ करूं। जो भी साथी जुड़े हुए हैं उनसे मैं अनुरोध कर रहा हूं कि वो बताने का कष्ट करें कि इसे यहीं पे रोका जाए आप या फिर आगे बढ़ाया जाए। मेरा ख्याल कहीं आवाज़ का प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा। तो जितने भी साथी जुड़े हुए हैं उनसे अनुरोध है, ऋतिक सती प्रश्न ले सकता हूं, तो उससे पूर्व आप बता दें कि मैं अपने सत्र को यहाँ समाप्त करूं या थोड़ा सा आगे और इसको बढ़ा दूं, फिर आप अपना प्रश्न पुटअप कर सकते हैं। ऋतिक सती जी रिप्लाई कर रहे हैं। मेरा ख्याल है आज के लिए इतना काफ़ी है और अब आप अपने प्रश्न पुट कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा भी बोरिंग सा हो जाता है एक साथ।
आज के दिन में भले इसका जो टॉपिक था वो BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 था, किंतु कहीं ना कहीं जो BHARAT SASAN ADHINIYAM 1935 है उसकी पृष्ठभूमि को भी जानना बहुत अधिक जरूरी है। इसलिए भारत शासन अधिनियम की हम बहुत कम बातें कर पाए उस, और जो भारत शासन अधिनियम की पृष्ठभूमि से संबंधित बातें हैं उस पर हमने चर्चा की। अच्छा, तो ऋतिक सती जी का क्वेश्चन है कि भारत शासन अधिनियम को सबसे लंबा अधिनियम क्यों कहा जाता है? तो ऋतिक सती जी, काफी अच्छा क्वेश्चन आपने पुटअप किया है। तो इसको आप इस प्रकार समझिए, अगर आपके सम्मुख, क्योंकि बहुत साधारण भाषा में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, अगर आपके सामने दो लकड़ियां हैं या एक पेन और एक लकड़ी है, तो उसमें से जो लंबा होगा, लंबा पूछा है आपने, जो लंबा होगा उसी को लंबा कहा जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो भारत शासन अधिनियम है उसमें जब मैं बता रहा हूं कि चार सौ इक्यावन अनुच्छेद हैं, दस अनुसूचियां हैं और लगभग लगभग चौदह भागों में वो बटा हुआ था। और आप हमारा वर्तमान का जो संविधान देखते हैं जो कि मूल रूप में तीन सौ पिचानबे अनुच्छेद थे उसमें, और तीन सौ इकतालीस अनुच्छेद इसमें भी मैं बता, इक्यावन अनुच्छेद मैं इसमें बता रहा हूँ। तो कितना डिफरेंस है, बहुत कम डिफरेंस जो हमारा मूल संविधान है उसमें और कहीं ना कहीं भारत शासन जो अधिनियम है उसमें है। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा मसौदा तैयार हो चुका था जो कि आज तक के जो ब्रिटिश शासन भारत में रहा उसमें उससे पूर्व कभी नहीं रहा। तो इसलिए इसे सबसे लंबा अधिनियम कहा जाता है, क्योंकि जब उसको आप लिखित रूप में रखेंगे तो वो काफी अधिक पन्नों में रहेगा, लंबा रहेगा, तो इसलिए इसे सबसे लंबा अधिनियम कहा जाता है। सबसे बड़ा भी कह सकते हैं क्योंकि सबसे अधिक मोटा या सबसे अधिक पृष्ठों में ये अधिनियम अपने आप ही स्वतः ही हो जाएगा जब इसमें इतने सारे प्रावधान हैं, तो इसलिए इसे सबसे लंबा अधिनियम कहा जाता है। बाकी साथी भी अपने क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं, तो मैं आपके क्वेश्चंस के जवाब देते रहूं। क्वेश्चन पुटअप करने के साथ साथ एक और प्रश्न मुझे आपसे करना था कि कहीं ना कहीं जो ये सत्र और ये प्रयास हमारा है, कहीं ना कहीं आप लोग इसका आनंद ले रहे होंगे, ऐसा मेरा विचार है। तो आप लोग भी अपनी प्रतिक्रिया दें कि आप लोग आनंद ले रहे हैं या कुछ इसमें परिवर्तन, कुछ सुझाव हो आपके कि जिससे इसको और बेहतर बनाया जा सके। तो अगर आपके ऐसे कुछ सुझाव हैं तो उन सुझावों को भी आप देने दे सकते हैं, जिसके माध्यम से हम अपने इस सत्र को और बेहतर और और अच्छा करने का प्रयास करेंगे। तो ऋतिक सती जी, आप बता दें कि आपको आपका जो प्रश्न है उसका जवाब मिल गया या इसमें और कुछ बढ़ाकर या कुछ अधिक आप समझना चाहते हैं? इसके अलावा शुभम रावत जी आज जुड़े नहीं हैं, उनका ये क्वेरी थी कि 26 जनवरी जो 1950 को ही संविधान लागू क्यों हुआ, वो बार बार इस क्वेरी को कर रहे थे। तो मेरा ख्याल है वो बाद में वीडियो को देख लेंगे तो उनका क्वेरी का समाधान हो जाएगा। और आप लोग भी समझ चुके होंगे कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब संविधान बना था तो उसे 26 जनवरी 1950 को क्यों लागू किया गया। इसके अतिरिक्त आज के दिन में आप ये भी समझे होंगे कि गणतंत्र और स्वतंत्रता में क्या अंतर होता है, गणतंत्र किसे कहते हैं और स्वतंत्रता किसे कहते हैं। इसके अतिरिक्त जो स्वतंत्रता दिवस होता है उस दिन और गणतंत्र दिवस के दिन जो ध्वजारोहण होता है तो उसमें भी कुछ परिवर्तन होते हैं। आप देखते हैं कि जब गणतंत्र दिवस मनाया जाता है तो उस दिन झंडे को पहले से ही झंडा ऊपर होता है, उसमें फूल बंधे होते हैं, उसको बस हिला दिया जाता है और उसको मतलब झंडा लहरा दिया जाता है गणतंत्र दिवस के दिन। और जो स्वतंत्रता दिवस होता है उस दिन आप देखते हैं कि पहले झंडे को बांधा हुआ तो रहता है, पर पहले झंडे को ऊपर ले जाया जाता है और उसके पश्चात झंडे को फहराया जाता है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, इस पे आप आपने गौर नहीं किया होगा कि गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस के दिन कुछ परिवर्तन होते हैं ध्वजारोहण में। एक को ध्वजारोहण कहा जाता है और एक को ध्वज आरो आरोहण कहा जाता है, यानी कि ध्वज को पहले ऊपर ले जाया जाता है और उसके पश्चात उसको लहराया जाता है, उसे ध्वजा ध्वजा ध्वज आरोहण कहते हैं। और एक ध्वजारोहण हो जाता है, यानी कि ध्वज ऊपर है और उसको स्वतः ही वहीं से लहरा दिया जाता है। तो ब्रिटिश शासन की ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि उन्हें 1935 का BHARAT SASAN ADHINIYAM लाना पड़ा, जबकि इससे पहले ब्रिटिश सरकार बहुत सारे अधिनियम ला चुकी थी? व्याख्यान सही दिशा में, ठीक है। तो ऋतिक सती जी ने अपना दूसरा क्वेश्चन पुट अप किया है कि ऐसी कौन सी परिस्थितियां थी कि ब्रिटिश शासन को 1935 का अधिनियम लाना पड़ा और जबकि इससे पूर्व बहुत सारे अधिनियम ला चुकी थी। तो ऋतिक सती जी को मैं और बाकी सुनने वालों को भी बताना चाहूँगा कि आप देखते हैं कि हमारा जो संविधान था वो दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन उसे बनाने में लगे, न जाने कितने संविधानों का हमने अध्ययन किया और उन अध्ययन के बाद उन संविधानों में जो कमियां थी उन कमियों को दूर करते हुए उन प्रावधानों को अपने संविधान में जोड़ा। इसके अतिरिक्त जो जो परिस्थितियां हो सकती थी जिन आधारों पर संविधान में या संविधान में बाद में विभेद हो सकते थे, उन विभेदों पर भी हमने चर्चा की और कितने बहुत अधिक लगभग तीन हजार से अधिक संशोधन उस संविधान का जो पहला मसौदा तैयार हुआ था उसमें आए थे और उन तीन हजार संशोधनों पर चर्चा हुई और उसको संशोधित करते हुए नया संविधान का प्रारूप तैयार किया गया। तो इतना करने के पश्चात भी वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में ही हमें अपने पहला संविधान संशोधन करना पड़ता है और अभी हमें आज़ादी के सत्तर पिचहत्तर वर्ष हो रहे हैं और हमने अपने संविधान में 122 संशोधन ला चुके हैं। 122 संशोधन ला चुके हैं, जिसमें से 104 संशोधन स्वीकार कर के एक सौ चौबीस, मेरे ख्याल 122 नहीं 125 संशोधन अब ला चुके हैं और उसमें से 122 को स्वीकार कर दिया। 123, 24, 25 थोड़ा कंफ्यूज है, अभी कुछ नए संशोधन आए हैं, तो कम से कम 122 से 25 के मध्य की ही ये संख्या है। तो इतने संशोधन हम ला चुके हैं और उसमें से 104 संशोधन स्वीकार भी कर चुके हैं। तो जब इतनी मेहनत के पश्चात हमने अपने संविधान को बनाया था और उसके पश्चात भी हमें एक वर्ष पश्चात ही उन 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होता है और उन्नीस सौ इक्यावन में संविधान में पहला संशोधन किया जाता है। तो इतनी मेहनत के पश्चात भी जब हमें संविधान में परिवर्तन की आवश्यकता पड़ी तो जो ब्रिटिश का शासन भारत में चल रहा था तो तत्कालीन समय में मतलब जिन जिन समस्याओं के निराकरण निराकरण करते हुए वो अधिनियम में उसका प्रावधान करते थे, तो नेक्स्ट जैसे ही अधिनियम लागू होता था तो उससे कुछ नई समस्याएं निकलकर सामने आती थी। तो उन समस्याओं को निराकरण करने के लिए वो नेक्स्ट अधिनियम या उसके अधिनियम में संशोधन के रूप में नए अधिनियम को लाते थे। वो सत्रह सौ तिहत्तर से अधिनियम की शुरुआत होती है और आप जानते हैं सत्रह सौ इक्यासी, चौरासी, छियासी, तिरानबे, तेरह, अठारह सौ तेरह, तैतीस, तिरपन, अट्ठावन, अठारह सौ इकसठ, इस प्रकार अठारह सौ इकसठ के पश्चात भी अठारह सौ पैंसठ का कुछ दो तीन अधिनियम बीच में भी लाए जाते हैं और अठारह सौ बयानबे और उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस, ये इतने अधिनियम ब्रिटिश सरकार लाती है। क्यों लाती है? क्योंकि एक ही अधिनियम से समस्त जितनी भी जो समस्याएं थी उनका निराकरण नहीं हो पाता है, नहीं हो पा रहा था, इसलिए नेक्स्ट अधिनियम में वो उन समस्याओं के निराकरण को करने का प्रयास करती थी। और 1835 तक का अधिनियम बड़ा इसलिए भी हो जाता है क्योंकि उससे पूर्व जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो सिर्फ शासन चलाने के लिए ही उसमें व्यवस्था करती थी, जबकि 1835 का जो अधिनियम था उसमें भारतीयों को भी काफी अधिक अधिकार दिए थे। इसके अलावा केंद्र में कैसी व्यवस्थाएं होगी उसका अलग उल्लेख किया गया था, राज्य में कैसी व्यवस्थाएं होगी उसका अलग उल्लेख किया गया था, और एक संघीय न्यायालय की बात भी 1835 के अधिनियम के माध्यम से की गई थी। तो उस संघीय न्यायालय के लिए क्या प्रावधान होंगे उसका भी उल्लेख किया गया था। और पहली बार मौलिक अधिकारों की बा, बात उठती है नेहरू रिपोर्ट से, तो उस मौलिक अधिकारों में क्या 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 अधिकार होंगे उसका उल्लेख किया गया था। और जब तक ब्रिटिश भारत को छोड़ नहीं देते तब तक कैसा प्रावधान रहेगा, और जब ब्रिटिश भारत को छोड़ देंगे तब क्या स्थिति बनेगी, तो इन सब चीजों का उल्लेख उसमें किया गया था। इसलिए कहीं ना कहीं यह बड़ा भी हो जाता है। और जैसा कि इन ऋतिक सती जी का क्वेश्चन था कि 1935 का अधिनियम लाना पड़ा जबकि पहले वो ला गई थी, तो मे, मेन जो रीजन बोल सकते हैं कहीं ना कहीं प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो समझ चुकी थी कि अब भारत में शासन करना आसान नहीं है, कहीं ना कहीं हमें भारत को छोड़कर जाना पड़ेगा। तो और भारत में क्योंकि समृद्ध राष्ट्र भारत उस समय तक था, तब तक तो खैर बहुत अधिक लूट लिया था ब्रिटेन ने, पर फिर भी बहुत अधिक समृद्ध राष्ट्र भारत था और वो समझ गई थी कि इस समृद्धि को या जो यहाँ से कच्चा माल हम अपने देश को ले जाते हैं कहीं ना कहीं हमें इसको अब छोड़ने के दिन आने वाले हैं। तो इसलिए वो इस प्रकार की व्यवस्थाएं कर रही थी जिससे अधिक से अधिक भारतीयों को शांत कराया जा सके, चुप कराया जा सके और वो लोग हमारे शासन को स्वीकार करें। इसलिए 1835 के अधिनियम में उन्होंने लगभग लगभग भारतीयों की स्वशासन को छोड़कर जितनी भी मांग थी, पूर्ण शासन को छोड़कर जो भी मांगे थी उनको स्वीकार कर लिया गया था। और अगर द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से न छिड़ता तो शायद कहीं ना कहीं जो ब्रिटिश शासन भारत में चल रहा था वह और लंबा जा सकता था, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध जब उन्नीस सौ उनचालीस से छिड़ता है और 45 में समाप्त होता है तो कहीं ना कहीं उसमें जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, ब्रिटिश सरकार थी, वह यह कहकर युद्ध को लड़ रही थी कि हम कहीं ना कहीं जो आताताई शासन है, क्योंकि आप जानते हैं कि जर्मन के इटली के खिलाफ ब्रिटेन उस समय लड़ रहा था, तो वह यह बताने का प्रयास करते हैं कि हम जो आताताई शासन है जो कि लोगों को जबरदस्ती अपने नियंत्रण में रखकर शासन कर रहे हैं, उन शासन को समाप्त करना चाहते हैं। इसलिए हमने इस युद्ध को लड़ा और इस युद्ध को लड़ने का मूल उद्देश्य ये था। तो भारत क्वेश्चन क्वेरी करता है कि कहीं ना कहीं आपका शासन भी तो हमारी जो इच्छा है उसके खिलाफ ही हम, आप हम पे शासन कर रहे हैं, तो उस पर अन्य देशों का दबाव बनता है और उसको 1947 में भारत को आज़ाद करना पड़ता है। तो मैं अगर द्वितीय विश्व युद्ध नहीं होता तो शायद 1935 का जो अधिनियम बन चुका था उस आधार पर अगले आने वाले 30-40 वर्षों तक ब्रिटिश सरकार भारत पर शासन करती रहती। तो मेरा ख्याल है ऋतिक सती जी को अब उनका जो अगला क्वेश्चन है उसका जवाब भी मिल चुका होगा। तो अगर कुछ जितने भी साथी अब जुड़े हुए हैं उनका जो भी क्वेरी है तो अपनी क्वेरी को रखें, और अगर सबकी क्वेरियां समाप्त हो चुकी है तो मैं आज के सत्र को समाप्ति की ओर ले आता हूं। जो साथी जुड़े हुए हैं अगर उनका कोई अन्य प्रश्न हो अगला प्रश्न रख सकते हैं। मेरा ख्याल है सबकी जितनी भी क्वेरियां थी वो समाप्त हो चुकी है, तो मुझे आज का सत्र समाप्ति समाप्त कर देना चाहिए। जो साथी जुड़े हुए हैं वो अपनी प्रतिक्रिया दें। ऋतिक सती जी आपका आभारी नहीं जी, आपका आभारी क्या है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आभार की इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, यह हमारा कार्य है एक शिक्षक होने के नाते। जितने भी क्वेरी आपके माध्यम से आती है तो हमारा ये कार्य बनता है, चाहे वो क्वेरी एक सामान्य क्वेरी हो या वो क्वेरी एक बड़े स्तर की क्वेरी हो, तो हमारा यह कर्तव्य बनता है, नैतिक कर्तव्य बनता है कि आपकी क्वेरियों को कहीं ना कहीं हम समाधान करें। तो इसलिए इसमें आभार जैसी कोई बात नहीं है। और जब मैं इस सत्र को चला रहा हूँ तो कहीं ना कहीं यह मेरी फिर नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि आपकी समस्त जितनी भी इस सत्र से संबंधित क्वेरीज आती है उनका समाधान करना, क्योंकि आप एक घंटे हमको सुन रहे हैं और उसके पश्चात आपकी समस्त क्वेरियों का समाधान ना हो तो कहीं ना कहीं हमारा यह सत्र चलाना ही क्या है, निरर्थक हो जाएगा। जब तक सालू आर्या सालू, तो आपका कोई क्वेश्चन हो सालू जी, इतने एक घंटे से आप सुन रहे हैं तो उसमें कोई क्वेरी हो आपकी तो उस क्वेरी को आप रख सकते हैं, तो उसके पश्चात मैं अपने सत्र को समाप्ति की ओर ले जाऊं, या जो अन्य साथी जो भी जुड़े हुए हैं।
तो अगर वो सुन रहे हैं तो आपकी किसी प्रकार की कोई शंका हो तो आप रख सकते हैं। तो आपकी किसी लगभग किसी ने भी किसी प्रकार की शंका नहीं उठाई है। तो मैं अगर किसी की जो बाद में इस वीडियो को सुनते हैं तो आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आपकी शंकाएं होती है तो आप यहाँ मैसेज के माध्यम से कर सकते हैं या नेक्स्ट डे के जो लाइव सेशन चलता है उसमें अपनी क्वेरी कर सकते हैं। तो जो साथी बाद में वीडियो को सुनेंगे वो अपनी क्वेरी डाल देना, आपको आपकी क्वेरी का जवाब मैं वहीं मैसेज के माध्यम से या दूसरे दिन के लेक्चर में देने का प्रयास करूंगा। तो आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अपने सत्र को यहीं समाप्त करता हूं। आप सभी लोगों ने मुझे सुना, एक बार पुनः से आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।